जीरो से इंफिनिटी एकी पावर माइनस x स्क्वेर दी एक्स इट इस इक्वल टू स्क्वेर रूट पाई बाई बाई टू सो यह काफ़ इंपोर्टेंट कोईशन है अगर बात करें कि इसे कैसे रेक्विनाईज करने की यह कहां से लिया गया इंटेग्रल है तो सबसे पहले हम बात करेंगे बीटा और गामा फंक्शन की तो गामा फंक्शन की डेफिनिशन हमें पता है कि गामा एन किसकी फॉर्म में होता है 0 to infinity e ray to power minus x x ray to power n minus 1 dx तो हमें गामा फंक्शन की डेफिनिशन apply करने है इसके उपर तो हमें e की power minus x चाहिए और यहाँ पे e की power minus x square है तो सबसे पहला काम होगा हमारा कि x square को t put करना so x square को हमने t put किया तो यहाँ से हमें dx की value भी निकालनी होगी तो x को लिख सकते हैं t की power 1 by 2 और dx को लिख सकते हैं 1 by 2 t की power minus 1 by 2 dt और इसे further लिख सकते हैं 1 by 2 square root t dt तो x की values अगर हम इसमें put करें further तो हमारा पास क्या देखने को मिल रहे हैं अगर x की value 0 है तो t की value भी 0 है अगर limits की बात करें और अगर x की approach कर रहे हैं infinity को तो t भी approach कर रहे हैं infinity को तो limits हमारी क्या रहेंगे t में 0 से infinity 0 से infinity e rate to power minus t dx की value मारे पास क्या है dx की value है half t की power minus 1 by 2 dt तो हम यह value put करते हैं half t की power minus 1 by 2 dt अगर हम compare करें इस situation को इस equation से तो हमारे पास देखने को मिल रहे हैं n की value किसके equal है half equal further हम इसे ही लिख सकते हैं 1 by 2 0 to infinity e rate to power minus t t rate to power half minus 1 dt basically minus half है तो half minus 1 will be minus half तो अब clearly यह n किसके equal आ रहे है half के equal तो इसे हम कैसे लिख सकते हैं 1 by 2 gamma half that is equal to 1 by 2 square root pi तो यह काफी basic और काफी important example था ठीक है हम इसे multiple method से solve कर सकते हैं आपके पास laplace transformation में भी ऐसा question था पर अभी हमें gamma function की help से solve करना था तो सबसे पहले हमने x square को t put किया then accordingly dx की values put की limits basically इसमें 0 से infinity ही रही limits में कोई changes नहीं आए और हमारे पास जो यह expression बना उसे हमने gamma function के expression से compare किया तो हमारे पास n की value half आगी n की value half then half gamma n तो आपके पास half square root 20 का answer है करते हमारा पास नहीं हमारे जफके आपके पास नहीं पास बना